दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। और जब मैं आपसे बात कर रहा हूं दोस्तों, तो भारत के निर्वाचन आयोग ने पांच राज्यों, देश के पांच राज्यों के चुनाव के लिए कार्यक्रम घोषित कर दिया। हालांकि निर्वाचन आयोग के कार्यक्रम घोषणा से पहले ही जो देश के प्रमुख राजनीतिक दल हैं उन्होंने चुनावी रणभेरी बजा दी थी। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रधानमंत्री narendra modi ji, amit shah ji, jp naddda ji जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, और तमाम क्षेत्रीय और राष्ट्रीय नेता madhya pradesh, छत्तीसगढ़, राजस्थान, हर जगह लगातार दौरे कर रहे थे। तो उनके दौरे जो हैं बहुत पहले शुरू हो गए थे। उनके लिए चुनाव की ये घोषणा महज एक इंतजार की तारीख थी जो घोषित हो गई। और दोस्तों आपको बता दें संक्षेप में, इसके बाद हम थोड़ी एनालिसिस करेंगे इन चुनाव की कि मिजोरम में जो चुनाव घोषित हुआ है, पांच राज्य में ये मिजोरम भी शामिल है, 7 नवंबर को एक ही दिन 40 सीटों का मतदान हो जाएगा मिजोरम में। देश की जो प्रमुख राजनीतिक पार्टियां हैं उनमें कांग्रेस और BJP का थोड़ा बहुत इंटरेस्ट जरूर है। कांग्रेस एक समय बहुत डोमिनेंट पार्टी थी मिजोरम में थी, लेकिन आजकल, आजकल जो है मिजो नेशनल फ्रंट फिर रिवाइव हो गया है, बहुत स्ट्रांगली उभर कर आया है और mnf की ही सरकार है। तो mnf कांग्रेस के बीच में मुख्य मुकाबला माना जा रहा है। और मिजोरम का जो चुनाव है 7 नवंबर को जब कंप्लीट हो जाएगा तो उसका भी सभी अन्य राज्यों के साथ 3 दिसंबर को ही मतगणना होगी, यानी रिजल्ट आएगा। इसके बाद madhya pradesh, जहां 230 सीटें हैं, मिजोरम में सिर्फ 40 सीटें, लेकिन madhya pradesh में 230 सीटें हैं। 17 नवंबर को एक दिन ही चुनाव होगा, एक दिन का चुनाव होगा। छत्तीसगढ़ में सिर्फ 90 सीटें हैं, लेकिन 2 दिन का चुनाव होगा, 7 नवंबर और 17 नवंबर। क्यों? क्योंकि बस्तर जैसा इलाका जो माओइस्ट इलाका माना जाता रहा है, उनके सघन आधार क्षेत्र के रूप में चित्रित किया जाता रहा है। हालांकि हाल के कुछ वर्षों में वहां माओइस्टों का प्रभाव काफ़ी सिकुड़ गया है, काफ़ी सिमट गया है और उनकी जो गतिविधियां हैं वो कुछ एक हलकों तक सीमित रह गई हैं। लेकिन फिर भी एहतियातन निर्वाचन आयोग ने छत्तीसगढ़ के 90 सीटों वाले चुनाव को उन्होंने 2 फेज में कराने का फैसला किया है। आई थिंक ये सुरक्षा के दृष्टि से सही भी है, क्योंकि आवागमन छोटा राज्य भले ही दिखाई देता है आपको कि 90 सीटें हैं, लेकिन विशाल आकार है। अकेले बस्तर जो है बहुत बड़ा राज्य है, कई केंद्र शासित और छोटे-छोटे राज्यों के मुकाबले अगर देखा जाए तो वो पूरा क्षेत्र बहुत बड़ा है, विशाल भूगोल है। इसके अलावा दोस्तों राजस्थान की 200 सीटों के लिए 23 नवंबर को चुनाव होंगे एक ही दिन, जबकि राजस्थान भी काफी विशाल है।
अगर भूगोल के हिसाब से देखा जाए तो। तेलंगाना में 119 सीटें हैं और 30 नवंबर को चुनाव होगा। तो ये जो चुनाव की तारीखें घोषित हुई हैं, ये जब जाड़ा गुलाबी होगा, बिल्कुल सर्दियाँ गुलाबी गुलाबी सी होंगी, उन्हीं उसी दौरान ये चुनाव हो जाएगा। आप कौन जाने कि इन गुलाबी सर्दियों में कमल खिलेगा या हाथ चमकेगा या दूसरे और जो क्षेत्रीय राजनीतिक दल हैं उनका उनका जलवा कायम रहेगा, जैसे mnf का या बीआरएस का जो पहले टीआरएस कहलाता था तेलंगाना में। तो ये बहुत दिलचस्प है। मैं आ, कुछ इस इन पांच राज्यों के बारे में कुछ अभी कहूँ, इसके पहले मैं एक सूचना जरूर आपको देना चाहूँगा, खासकर जो हिंदी भाषी जो राज्य के बहुत सारे दर्शक और श्रोता हैं, उन्होंने शायद खबर पढ़ी होगी, कहीं छोटी छोटी सी खबर छपी होगी अखबारों में या छपेगी आज आ, वेबसाइटों में आ, आपने हो सकता है टीवी चैनलों में सुना हो कि जो लद्दाख में जो ऑटोनॉमस हिल काउंसिल है करगिल की, करगिल जिले की, तो उसमें करगिल की जो लद्दाख स्वायत्त पहाड़ी परिषद है यानी हिल काउंसिल है, उसकी जो सीटें हैं कुल मिलाकर ये 30 सीटें हैं, 30 सदस्यीय वहाँ पर ये काउंसिल है। केंद्र शासित राज्य बनने के बाद ये पहला पहला चुनाव है, क्योंकि आप दोस्तों जानते हैं जम्मू कश्मीर का हिस्सा हुआ करता था लद्दाख, लेकिन अगस्त 2019 में जब आर्टिकल 370 के विशेष प्रावधान वाले अनुच्छेद को उसके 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 पैरे को जब निष्प्रभावी कर दिया गया आई मीन पार्लियामेंट के आ, का, में कानून के बदलाव से, तो फिर राज्य के स्तर पर भी विभाजन बाद के दिनों में घोषित हुआ और जम्मू और कश्मीर जो है वह एक हो गया। वह भी अभी केंद्रीय शासन में है। अब केंद्र शासित क्षेत्र बनने के बाद जो लद्दाख का क्षेत्र है, यानी जिसमें लेह और करगिल दोनों इलाके आते हैं, दोनों जिले आते हैं, तो वहाँ ये पहला चुनाव था काउंसिल का। और ये चुनाव जो था, हम जैसा पहले बताए, करगिल इलाके की काउंसिल का था। अब यहाँ का जो चुनाव अगर देखा जाए इस, इस रूप में, तो इंडिया अलायंस बनने के बाद ये पहला चुनाव, और कर्नाटक में जो चुनाव हुआ था उसके बाद भी कहीं भी देश में होने वाला ये पहला चुनाव था। और इसमें BJP को जो आशा थी कि उन्होंने जो 370 को निष्प्रभावी किया, साथ में जो विभाजन हुआ स्टेट का, क्योंकि बहुत सारे लद्दाख के लोग चाहते थे कि वो केंद्र शासित क्षेत्र बने, बहुत अरसे से मांग चली आ रही थी, तो BJP को भरोसा था, शासन को भरोसा था कि निश्चित रूप से इसका नतीजा बेहतर आएगा करगिल में भी और लेह में भी भविष्य में। लेकिन करगिल ने BJP को निराश कर दिया। निराश किया कि उनको दो सीटें मिली है तीस सीटों की, तीस तीस सीटों के हाउस में, और इंडिया अलायंस को 22 सीटें मिली हैं 30 में, 22, 12 नेशनल कॉन्फ्रेंस को और 10 कांग्रेस पार्टी को। ये वो इलाका है जहां पर राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के दरमियान और बाद में जब उसका एक्सटेंशन किया, एक तरह से विस्तार किया, तो उसमें भी वो दूसरी बार भी गए। उन्होंने काफ़ी घूमा फिरा, काफ़ी लोगों के बीच में वो रहे और बड़े अपने फॉर्मल ही नहीं बल्कि इनफॉर्मल अंदाज में लोगों के साथ वो मिलते रहे। वहाँ भी उन्होंने नफरत की के बाजार में मोहब्बत की दुकान वाला जो अपना चर्चित नारा है या जुमला जो भी आप कह लें, उसको काफ़ी प्र, काफ़ी प्रचारित किया। तो कहा जा सकता है कि इंडिया अलायंस और राहुल गांधी की कैंपेनिंग, इन दोनों का असर जरूर पड़ा होगा, ऐसा उनकी पार्टी के लोग मान रहे हैं और नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग भी इसको स्वीकार कर रहे हैं। तो ये जो सीटें जीती हैं 22, वो भारी बहुमत है दोस्तों, क्योंकि 4 सीटें तो नामांकित उसमें होती हैं, नॉमिनेटेड होती हैं, तो बची 2 सीट, और 2 सीट में अगर देखा जाए तो आई मीन एक, एक दो सीट जो BJP को मिली है उसमें ज़ंस्कार की एक ऐसी सीट है जहां नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस पार्टी दोनों के बीच में, दोनों के बीच में फ्रेंडली फाइट थी, यानी फ्रेंडली कॉन्टेस्ट होने के कारण वोट बट गए और बहुत मामूली वोटों से BJP को बढ़त मिल गई, यानी चुनाव वो जीत गया कैंडिडेट, वरना एक का एक ही रहता। पहले BJP एक ही सीट पर कामयाब हुई थी पिछले चुनाव में, लेकिन इस बार उसको 2 सीट मिली है। लेकिन बहुमत का की जो आकांक्षा थी सरकार गठित करने की तो नहीं, लेकिन प्रशासन गठित करने का जो उसका काउंसिल का जो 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 प्रभार है वो ग्रहण करने का जो उसका एक सपना था, आकांक्षा थी, वो पूरी नहीं हुई। तो एक तो ये चुनाव का मतलब है जो मैं समझता हूं कि बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि लद्दाख में करगिल का इलाका काफ़ी सेंसिटिव ही नहीं है, सीमावर्ती है, और वहां पर प्रधानमंत्री भी जाते रहे हैं, amit shah जी जाते रहे हैं, jp naddda साहब जाते रहे हैं, और इस चुनाव में भी कैबिनेट सरकार के 2 मंत्री वहां लगातार कैंपेन किए थे, और जहां तक मुझे याद आ रहा है उसमें एक मीनाक्षी लेखी जी भी थी, और BJP के बड़े बड़े नेता भी गए थे। तो इस चुनाव को कम नहीं आंका जा सकता है, और कश्मीर के मामले में तो निश्चित रूप से बहुत बड़ा चुनाव था। दोस्तों, दूसरी बात जो मैं कहना चाहूंगा कि जो पांच राज्यों के आज चुनाव घोषित हुए हैं चुनाव आयोग द्वारा, उसमें सबसे इंटरेस्टिंग चुनाव कई कारणों से राजस्थान का है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी भी स्वयं बहुत कॉन्फिडेंट है छत्तीसगढ़ को लेकर, madhya pradesh को लेकर, लेकिन राजस्थान को लेकर कांग्रेस शायद उतनी कॉन्फिडेंट नहीं है। आपको याद होगा राहुल गांधी ने एक बार एक बयान दिया, संभवतः प्रेस कॉन्फ्रेंस में या कहीं और, उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ कांग्रेस जीत रही है, madhya pradesh में भी हम जीत रहे हैं, telangana में हम बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे और जीत भी सक, जीत भी जाएंगे।
लेकिन राजस्थान में जहाँ उनकी अपनी सरकार है उसके बारे में उन्होंने कहा कि कड़ा मुकाबला है, और बाद में लेकिन आखिरी लाइन थी कि हम वहाँ भी अपनी सरकार बना ही लेंगे, ये बात उन्होंने कही। लेकिन प्रचारित ज़्यादा ये हुआ कि उन्होंने माना कि कॉन्टेस्ट बहुत स्ट्रांग है, और क्यों ना हो भाई, वहाँ राजस्थान की हिस्ट्री है, पाँच साल सरकार रहती है एक पार्टी की, फिर पाँच साल बाद दूसरे पार्टी की आ जाती है। ये जो एंटी इनकम्बेंसी है वो निश्चित रूप से उसका असर आ, आ, पड़ने का एक अंदाज है लोगों को कि हो सकता है ऐसा कि फिर BJP आ जाए, जैसे कांग्रेस पिछली बार आ गई थी, BJP की सरकार इसके पहले थी। लेकिन दोस्तों BJP में भी बड़ी समस्या है, अभी भी वसुंधरा राजे का मसला तय नहीं हुआ है। कौन बनेगा मुख्यमंत्री, ये वो चाहती थी कि इसका पार्टी खुलासा कर दे, लेकिन पार्टी ने नहीं किया। भारी अंदर अंदर विभाजन है, झगड़ा है, और विवाद को सुलझाने की तमाम कोशिशों के बावजूद BJP में अंतरकलह जारी है। कांग्रेस में जो अंतरकलह थी वो काफी हद तक पार्टी ने खत्म कर लिया। sachin pilot और ashok gehlot, ठीक है दिल मिले न मिले, लेकिन उनका दिमाग तो मिल गया है कि ये चुनाव जीतना है किसी भी कीमत पर। दोनों जबरदस्त कैंपेनिंग कर रहे हैं। तो इस, इस तरह अगर देखा जाए तो कांग्रेस प्लस में है कि उसने अपने झगड़े कम से कम खत्म कर लिए। इसके अलावा ashok gehlot ने चलते चलते यानी बिल्कुल आखिरी दौर में एक बड़ा पासा बड़ा पासा फेंका है और उन्होंने कहा कि बिहार में जातिवार सर्वेक्षण की तरह उनकी सरकार अगर आती है फिर से तो वो जातिवार सर्वेक्षण कराएँगे। अब बहुत सारे लोग समझते हैं कि बिहार बिहार में तो नहीं, लेकिन राजस्थान में अपर कास्ट की दो पार्ट, दो, दो जातियाँ ही प्रभुत्वशाली हैं और इन्हीं लोगों के बीच में राजनीतिक दलबंदी होती है, उसका प्रभाव पूरे चुनाव पर पड़ता है। लेकिन दोस्तों जो लोग राजस्थान को नज़दीक से जानते हैं, जो ग्रास रूट पर जानते हैं, वो जानते हैं कि वहाँ पर ओबीसी और दलित आबादी भी काफ़ी ठीक ठाक हो गई है और उसका प्रभाव पहले से बहुत बड़ा है। पहले वो बोलते नहीं थे, पहले वो झुक जाते थे, पहले वो ऊपर की जो जातियां थी, ऊपर के जो वर्ग थे, उनके प्रभाव में आ जाते थे, लेकिन अब अपने राजनीतिक प्राधिकार को लेकर वे बेहद संवेदनशील हैं, बेहद सजग हैं और अपने वोट का फैसला वो स्वयं करते हैं। तो ऐसे में अगर ओबीसी और दलित समाज और अन्य समाजों में ये जो नारा है, ये जो वादा है ashok gehlot का, अगर वो क्लिक करता है तो निश्चित रूप से चुनाव पर इसका असर पड़ना लाजमी होगा। और छत्तीसगढ़ के बारे में दोस्तों अगर मैं बताऊँ कि छत्तीसगढ़ में आमतौर पे BJP के अंदर भी अगर आप बात कीजिए, दबी जुबान से लोग कहते हैं कि हाँ जी कांग्रेस आगे है, क्योंकि भूपेश, bhupesh baghel के बारे में एक इंप्रेशन है कि उन्होंने बहुत सारी परियोजनाओं में काम किया है और बहुत सारे लोगों को इन्फ्लुएंस किया है, खासकर खेतिहर समाज को, नौजवानों को। तो उनके खिलाफ उस तरह की एंटी इनकम्बेंसी नहीं है जिस तरह से दूसरे और इलाकों में दिखाई पड़ती है राज्यों में। तीसरा जो madhya pradesh है, वहां पर तो हालत यह है कि BJP ने स्वयं असेसमेंट किया था कि उसकी स्थिति अच्छी नहीं है और इसीलिए तीन तीन केंद्रीय मंत्री कई कई सांसद वहाँ पर उतारे जाने की बात चल रही है और कुछ लोगों को तो कह भी दिया गया है कि आप चुनाव लड़ें वहाँ पर एमएलए के रूप में, जो एमपी हैं, हो सकता है कि और लोगों को भेजा जाए। तो ये घबराहट जो BJP की है madhya pradesh को लेकर, वो बताती है कि निश्चित रूप से वहाँ कांग्रेस की बढ़त अभी है। आगे क्या होगा कोई नहीं जानता, मतदान के दिन क्या होगा इसको कोई नहीं बता सकता, लेकिन कांग्रेस में जीतने की जो जीतने का जो जोश है वो भारतीय जनता पार्टी में उतना नहीं है, बल्कि BJP में घबराहट और बेचैनी सी है। अब देखना है कि प्रधानमंत्री मोदी के कैंपेन में उतरने के बाद क्या कितना रंग ढंग बदलता है। हालाँकि वो दो बार जा चुके हैं madhya pradesh और और भी शायद पहले कई बार गए हैं, लेकिन देखना ये होगा कि अब आगे कैंपेनिंग कैसे होती है, क्योंकि अब तो उद्घोषणा हो गई है। और जहां तक सवाल आ, तेलंगाना का है, तेलंगाना में बीआरएस की पोजीशन अच्छी मानी जाती है, कंसोलिडेटेड, उन्होंने अपनी पोजीशन कंसोलिडेट कर ली है, लेकिन नाराजगी तो है कुछ तबकों में, और खासकर कांग्रेस पार्टी को इस बार तेलंगाना में जो एक बढ़त मिलती नजर आ रही है, क्योंकि राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा में काफी मेहनत तेलंगाना में की थी, क्योंकि उनके टारगेट पर था ये चुनाव। अब देखना है कि भारत जोड़ो यात्रा का, कांग्रेस के रिवाइवल का क्या असर तेलंगाना में पड़ता है, ये चुनाव बताएगा। भारतीय जनता पार्टी पहले सोच रही थी कि वो सेकंड पार्टी के रूप में इमर्ज कर जाएगी तेलंगाना में, अभी तक वो इमर्ज करती नजर नहीं आ रही है। कांग्रेस और टीआरएस यानी बीआरएस के बीच ही मुख्य मुकाबला होने की संभावना वहां के राजनीतिक विश्लेषक बता रहे हैं। mnf का जो मोर्चा है आई मीन मिजोरम में, वो अभी भी काफी प्रभावशाली है और इसकी वजह है एक बेहतर प्रशासन। आप देख लीजिए एसडीआई में, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, डेवलपमेंटल स्कीम्स के मामले में, विकास के अन्य जो मापदंड है उनके मामले में मिजोरम बेहतर प्रदेश माना जाता है। नॉर्थ ईस्ट का ही नहीं, पूरे देश का। अशांति नहीं है, मिलिटेंसी का दौर खत्म हुआ, उसके बाद मिजोरम ने पीछे नहीं मुड़कर देखा। तो ये सब कुछ पॉजिटिव्स हैं जिसकी वजह से mnf का सिक्का वहां पर जमा हुआ है और आशा की जाती है कि लड़ाई मुख्य रूप से mnf कांग्रेस के बीच होगी। अब क्या नतीजा निकलता है ये कहना अभी कठिन है, लेकिन mnf का पलड़ा भारी है ये मैं अभी कह सकता हूं। तो दोस्तों आज इतना ही। देखिए इस चुनाव में क्या होता है जो गुलाबी सर्दियों के बीच राजस्थान में लड़ा जाएगा। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।